नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का next9spiritual के इस खास प्रोग्राम में। मैं विनीत राय आज बताऊंगा आज के राशिफल के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि नए साल 2019 की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में बहुत से ग्रह नक्षत्रों में बदलाव हुआ है और हमारे द्वारा आपको समय-समय पर ग्रहों की दशा और उनके परिवर्तन की जानकारी आपको हासिल होती रहती है। हम आपकी राशियों के ऊपर ग्रहों के इन परिवर्तन की वजह से आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इन सब की जानकारी समय-समय पर मुहैया कराते रहते हैं। राशिफल का हमारे जीवन में बहुत ही महत्व होता है और राशि के अनुसार ही हम किसी भी व्यक्ति के स्वभाव और भविष्य से जुड़ी हुई कई सारी जानकारियों को हासिल कर सकते हैं। ग्रह गोचर और नक्षत्र की चाल के आधार पर ही राशिफल का भी निर्माण किया जाता है। ग्रहों की चाल हमेशा बदलती रहती है, इसलिए हमारे दैनिक जीवन में घट रही घटनाएं भी हमेशा एक समान नहीं होती हैं। आज 2 जनवरी 2019 बुधवार का शुभ दिन है और आज गणेश जी अपने भक्तों की पुकार सुनेंगे, जबकि इनको खुश करने के लिए मनुष्य के मन में सिर्फ सच्ची श्रद्धा और भक्ति होनी चाहिए। यहाँ तक कि आज गणेश जी के मेहरबान होने से कुछ राशियों का भाग्य हीरे मोती की तरह चमकेगा और इन राशि वालों की खूब मौज भी होने वाली है। आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, आज का दिन आपके जीवन में क्या-क्या बदलाव ला सकता है, आपके इन सभी सवालों का जवाब आपको आज के इस राशिफल में मिलेगा। तो जानने के लिए देखें हमारा आज का ये राशिफल। तो शुरू करते हैं सबसे पहले मेष राशि वालों से। मेष राशि वालों के लिए साल का आज दूसरा दिन मेष राशि के लिए सुख शांति पूर्वक बीतेगा। शुभ प्रसंगों का आयोजन होगा। कोई प्रतियोगी परीक्षा दे रहे हैं तो सफलता मिलने की उम्मीद अधिक रहेगी। लेखन और अभ्यास में एकाग्रता बढ़ेगी। परिवार के किसी सदस्य का बीमार स्वास्थ्य आपके मानसिक तनाव का कारण हो सकता है। किसी भी वस्तु को खरीदने के लिए ये दिन शुभ है। विरोधियों पर आप विजय हासिल करेंगे। महत्वाकांक्षाएं आप पर हावी हो सकती हैं। परिवार का सहयोग मिलेगा। अब हम बात करते हैं वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि वालों के लिए आज आपका आत्मविश्वास चरम सीमा पर रहेगा और आप कई महत्वपूर्ण फैसले भी ले सकते हैं। आपकी क्षमता के कारण आपको अच्छी नौकरी भी मिल सकती है। इस मौके का लाभ उठाकर आपको अपने क्षेत्र की और भी जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करनी चाहिए। किसी को उपहार देना चाहते हैं तो मनोकामना जरूर पूरी होगी।
आपके कार्यस्थल पर काफी अधिक कार्य का दबाव आप लोगों को बहुत तनाव दे सकता है। आपको सलाह दी जाती है कि आप काफी जटिल काम करने से बचें। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि वालों की। साल का दूसरा दिन ही आपको अपने विरोधियों का सामना करना पड़ेगा। कड़ी मेहनत और रचनात्मकता से कार्यों को निपटाकर विरोधियों को करारा जवाब दें। मानसिक व्यथाओं से छुटकारा मिलेगा और पारिवारिक उलझनों का समाधान होगा। विरोधी या व्यापार के प्रतिस्पर्धी आपसे परास्त होंगे। आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानियां हो सकती हैं। तीसरे इंसान के हस्तक्षेप से आपके जीवन साथी और आपके बीच दरार पैदा हो सकती है। अब हम बात कर रहे हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों के लिए आपकी आमदनी में वृद्धि होगी, लेकिन जितना तेजी से पैसा आएगा उतनी ही तेजी से खर्च भी होगा। व्यापारियों के लिए भागीदारिता और व्यवसाय में लाभ के योग हैं। नौकरी पेशा में योग्यता का लाभ मिलेगा। जोखिम भरे मामलों में फैसला सोच विचार करके लें। व्यापार में लाभ के अवसर मिलेंगे। धैर्य को बनाए रखें। नई योजनाओं पर कार्य शुरू करें। परिवार में किसी का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। अब हम बात करते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों के लिए साल के दूसरे दिन इस राशि के भावनात्मक तौर पर एक नई ऊर्जा महसूस होगी और कोई पुराना मित्र आप तक किसी न किसी तरह पहुंच जाएगा और आपको अतीत की यादों में भी ले जाएगा। विरोधी सक्रिय हो सकते हैं, जिससे विवाद की स्थिति बनेगी। मानसिक तनाव के कारण आप परेशान भी रह सकते हैं। नई प्लानिंग पर भी काम शुरू करने को आप सोच रहे हैं। आपको अपने हर कार्य में सफलता मिलने के योग बने हुए हैं। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। अब हम बात करते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि के कुछ जातक किसी बात को लेकर आज उलझन में पड़ सकते हैं। शारीरिक और मानसिक रूप से आप स्वस्थ रहेंगे। घरेलू मामलों में तनाव की स्थिति रहेगी। आपको विवादों से बचकर रहना होगा। आर्थिक लाभ की संभावनाएं हैं। पैसों के मामले में समय पर आपको मदद मिल सकती है। आपके लिए नौकरी के योग बने हुए हैं और आपकी फैमिली के सदस्यों और आपके बीच कुछ रचनात्मक मतभेद भी हो सकते हैं। अविवाहितों को विवाह के मनपसंद प्रस्ताव प्राप्त हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं तुला राशि की।
गणेश जी कहते हैं, आज आप सामाजिक सरोकार के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे, जिससे कि सामाजिक पहचान बढ़ेगी। एक समय में कई चीजें करने के बजाय एक काम को सही और पूरी तरह से करना आपके लिए बेहतर होगा। व्यापार में लाभ के नए अवसर मिलेंगे, परिवार का सहयोग भी मिलेगा। अपना आर्थिक लक्ष्य पाने के लिए ये दिन बहुत ही शुभ है। बस ध्यान रखें कि आपके सामने जो काम है उसे आप समय से पहले पूरा कर लें। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की। साल के दूसरे दिन भाई बहनों के साथ संबंधों में मिठास बनी रहेगी। अगर आप ऐसे अच्छे कामों में थोड़ा और समय लगाएं तो काफी सकारात्मक बदलाव ला सकते हैं और आने वाले दिनों में कोई बड़ी खुशखबरी मिलने के भी योग बने हुए हैं। आपको नौकरी का कोई नया मौका भी आने वाले दिनों में मिल सकता है। अचानक अनावश्यक खर्चों की संख्या बढ़ जाएगी। अगर इस पर कंट्रोल नहीं किया गया तो ये आपके आर्थिक संकट की ओर ले जा सकती है। अब हम बात करते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों के लिए छोटे व्यापारी आज अधिक मुनाफा ले सकेंगे और अपनी आय में वृद्धि भी कर पाएंगे। अगर आप किसी कंपनी या फैक्ट्री के मालिक हैं तो इन दिनों में अधिक आय हो सकती है। तेजी से बदलते विचारों के कारण फैसला लेने में कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ सकता है। अपने कैरियर को लेकर अधिक गंभीर नजर आएंगे और कैरियर में अपना मुकाम पाने के लिए जी तोड़ मेहनत भी करेंगे। आर्थिक जीवन सामान्य से बेहतर रहेगा। अब हम बात करते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों के लिए कार्य सफलता और यश और कीर्ति प्राप्त करने के लिए ये दिन शुभ है। जिन लोगों के साथ अनबन है उन रिश्तों में समाधान करें, मुनाफा आपको ही होगा। घर में सुख शांति का वातावरण बना रहेगा और ग्रहों की स्थिति आपके दाम्पत्य जीवन में तनाव बनाए रखेंगे, लेकिन अपनी समझबूझ के चलते आप हर समस्या का समाधान प्राप्त कर लेंगे। भागदौड़ बनी रहेगी। बोलचाल में हल्के शब्दों के प्रयोग से बचना चाहिए और पुराना रोग आपको उभर सकता है। व्यापार में अधिक ध्यान देना पड़ेगा, जोखिम कोई भी ना उठाएं। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों के लिए आज आपको परिवार से सहयोग प्राप्त होगा। कार्य क्षेत्र में अनुकूलता से प्रसन्नता का अनुभव भी होगा। बिजनेस व्यापार करने वाले लोगों को जबरदस्त धन की प्राप्ति हो सकती है। आपके दाम्पत्य जीवन में खुशियों का आगमन होगा। नौकरी की तलाश करने वाले लोगों को नौकरी के क्षेत्र में बड़ी सफलता हाथ लग सकती है।
बढ़ती आर्थिक स्थिति आत्मविश्वास में अभिवृद्धि करवाएगी, प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी। आपकी ऊर्जा से लोग प्रभावित भी हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं मीन राशि वालों की। आज मन में थोड़ी अशांति जरूर रह सकती है। आज आप बुरे लोगों से दूर रहने की कोशिश करें। आपकी शारीरिक तंदुरुस्ती अच्छी रहेगी। आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, नहीं तो रिश्तों और कार्यों में बाधा पैदा हो सकती है और आपके व्यवसाय में नुकसान भी हो सकता है। नए कामकाजों में पूरी शक्ति के साथ काम हो सकेगा। प्यार और रिश्तों के लिए आने वाला समय आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। इस समय के दौरान आपको अपना खोया हुआ सच्चा प्यार भी मिल सकता है। तो दर्शकों, अभी आपने राशिफल 2 जनवरी 2019 के सभी 12 राशियों का राशिफल देखा और सुना। आपको राशिफल का ये प्रोग्राम कैसा लगा, आप हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दें और हमारे द्वारा बताए गए ये राशिफल अपने मित्रों के साथ भी जरूर शेयर करें। आपकी कुंडली व राशि के ग्रहों के आधार पर आपके जीवन में घटित हो रही घटनाओं में कुछ बदलाव जरूर हो सकता है, इसलिए पूरी जानकारी के लिए आप किसी पंडित या फिर किसी ज्योतिषी से मिल सकते हैं। तो दर्शकों, ये था हमारा आज का राशिफल का प्रोग्राम। कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए next9spiritual और अब हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।